तीन चीजें बहुत इंपर्टेंट है डाइबुटिक लाइब में आपका ब्लोड सुगर, ब्लोड प्रेशर और कॉलेस्ट्रॉल ये तीन चीजें अगर पूरा कंट्रोल में है कभी आपके आँखे खराब नहीं होगे, किड्नी खराब नहीं होगे, हार्ट अटेक नहीं जब हम प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, आँखों के नसे भी फट जाती है, फिर एकदम ब्लेडी होके अंधी हो जाते है, तो इसलिए चेक कराना बहुत ज़रूरी है, सेवियोर आइस, इस पर अगर किड्नी, डाइबटिस में हमारे जो किड्नी होते हैं, ये एक फिल्टर की तरह है, हमारे खुन को फिल्टर करके हमारे सरीर की जो गंदगी है और निकाल देते हैं, जो आवस्यक चीजें है रखा जाते हैं, और आवस्यक चीजें को किड्नी से फिल्टर होके निकल जाते हैं, लेकिन किसी को डाइबटिस लंबे समय से है, और ये डा जो छेद है बड़ा-बड़ा हो जाता है तो इस प्रकार जब high blood pressure, high blood sugar दोनों है तो हमारे kidney में pressure जादा होने के करण हमारे सरी की जो protein से जो आवस्यक है वो भी वहाँ leak होना शुरू हो जाता है तो urine जब check करते हैं देखते हैं protein उसमें आ रहा है तो फिर धिरे-धिरे-धिरे-धिरे kidney फेल हो जाता है फिर dialysis करो kidney transplant करो लाख रुपया भी जाता है जान भी जाता है तो इसलिए diabetic life में अपने kidney भी test करना, check करना बहुत ज़रूरी है kidney function test ठीक है तो बताया आपका blood pressure blood sugar और cholesterol तीन चीज़ें बहुत important है mostly जो pen killers है हमारी माता है हमारे देश में जड़ा सा कहीं भी थोड़ा सा pain हुआ सिधा दबाई के दुकान में देंगे अरे भोबरान गुली देना तो ये सरा ये गुली देना तो कुछ भी गुली लेके खाते रहते है चन्ने जैसा खाते रहते है बिल्कुल नहीं किड्नी खराब हो जाएगा आपको pen killer नहीं लेना है अगर दरद है बहुत कुछ ज़्यादा से ज़्यादा परासिटामल की गुली लो क्रोसीन नाम से आता है सभी को पता है कालपल, क्रोसीन दिन में तीन बर चार बर भी खालो कोई प्रब्लेम नहीं थोड़ा सा सहन करो लेकिन अगर ज़्यादा लंबे समय तक pen killer खाएंगे तो किड्नी पूरा बरबाद हो जाएगा कई ऐसे दवाईयां है जिससे किड्नी पर बुरा असर होता है आप कभी भी अपने डॉक्टर के पास जाते हो चेक करते हो साल में एक वारता कम से कम छे महने में भी करना चाहिए आपका किड्नी फंक्शन टेस्ट ठीक है आपका यूरीन ठीक है तो आप अपने खुन से यूरीन चेक करके आप जान सकेंगे कभी भी अगर माल लिजे आपका यूरीन एकदम टार्क कलर का रहा है जलन हो रहा है पिसाप में या आपके कमर की तरफ से पिछे साइड में दरद हो रहा है आपको बुखार हो रहा है एकदम कमपन होके ठंडी होके इंफेक्शन हो सकता है यूरीन इंफेक्शन होने से होता है तो चेक कराये, उसका इलाज कराये, नहीं तो बहुत प्रब्लम होगा, उपर तक किड्नी तक पहुंच गया इंफेक्शन, बहुत डाइबोटिस में, उरीन का इंफेक्शन माताओं को बहुत जल्दी हो जाता है, और एक बार इंफेक्शन होता है, तो लंबे समय तक ठीक नह होता है, तो बी केरफुल, चेक कराना ज़रूरी है, और ब्लाट पेशर में जो मेडिसिन है, नर्माल व्यक्ति कोई ब्लाट पेशर की मेडिसिन खाता है, ब्लाट पेशर की कई प्रकर की मेडिसिन आते हैं, लेकिन डाइबोटिक लाइफ में कुछ ब्लाट पेशर की मेडि को लेना चाहें जिससे किड़नी आपके आँखें सब प्रोटेक्ट करके रहेंगे तो डॉक्टर को बता के सही मेडिसीन लेना आवस्यक है कई ऐसे दवाईयां है यह सब आप बास्तब में आप सभी को यह सब याद नहीं रहेगा आप अपने डॉक्टर को ही हमेंसा बताए क कि डॉक्टर साब मुझे डाइबटी है मेरे किड़नी पर असर जिससे ना हो ऐसे कोई दवाई दिजेगा क्यूंकि बहुत भीड़ाका में बीजी लाइफ में हम सभी जो बहुत पेसेंट आते हैं हमारी ध्यान आखिर डॉक्टर भी एक मनुस्य होता है आप मत समझे कि भूल हो जाती है कुछ भी लिख देते हैं लेकिन आप अगर याद दिलाएंगे तो डेफिनेटली आपको सेफ दवाई हम देंगे ताकि आप सही सलामत रहेंगे इस परकर हमरे मसुड़े पर दांत पर क्या असर होता है डाइबटीस लाइफ में दांत और मसुड़े बहु जाता है फूल जाता है बदबुआने लगता है पस निकलने लगता है और ऐसे परियोड़न टैटीस हो के फिर अंदर डीप तक चला जाता है डीप रूट रूट एफसेस हो जाता है सालों तक फिर ठीक करना मुस्किल है लेकिन बिडम बना यही है कि दांत एक इंसेंसिटि अगर आपके कभी भी दांत में मसुड़ों में इंफेक्शन है आपका सुगर विल नेवर भी कंट्रोल नेवर भी कंट्रोल इसलिए आपका पहले यह ठीक करना ज़रूरी है और बहुत जल्दी इंफेक्शन क्यों होता है क्योंकि हम जो भी कुछ खाते हैं फुट पार्ट के लिए बहुत बढ़िया भोज मिल जाता है मॉल्टिप्ला करते हैं फास्ट इंफेक्शन हो जाता है बहुत जल्दी तो आपको कम से कम दिन में दो बार ब्रस करने की आवस्यक्ता है रात को सोने से पहले और सबरे उटते ही दो बार ब्रस करना ज़रूरी है जो यहां दो बार ब्रस करते हैं हाथ उठाइए येस वेरी गुड़ अपने लिए ताली बजाओ अपने लिए ताली बजाओ बहुत अच्छी वात है लेकिन जो भाई बेने नहीं करते हैं मैं आपको नमर निवेदन करूंगा रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज आज से एक लेसन लेकर ज बार निवेदने लेकिन होता क्या है अगर किसी डाइबेटिस मरीज के मूँ में इंफेक्षन है पाईरिया है वो खुद को उसको पता नहीं चलता है उसके सामने वाला व्यक्ति जब बात करता है खड़ा हो के उसका इतना बदबु आता है मूँ फट जाता है पुरा नाक पंद कर देगा, कैसे भागूं करेगा, लेकिन उसको खुद को पता नहीं, जैसे किसी मंदिर में आप जाते हो, मंदिर में जो मुकसाला है, पहला ही इतना गंदा, इतना डटी है, कि आपको वहाँ खड़े नहीं हो पाते हो, तो आपको कैसा लगेगा, अंदर जाकी मुर्ती लेते हैं, उसकी स्वास्थे के हाल चाल क्या है, अब मुह से इतने बदू मारता है, तो उसका हेल्थ क्या होगा, आप हम समझ जाते हैं, तो आपको हर छे महने में कुछ प्रब्लेम हो या ना हो, अपना डेंटाल हाइजीन चेक करना जोर रही है, डेंटीस्ट के पास जाक चेक करना आवस्यक है, और सबसे बढ़िया गोल्डेन प्रिंस्पुल है, अगर डेंटाल हाइजीन चाहते हो, कुछ भी खाने के बाद, तुरंत ही मुह कुला कर देना चाहिए, खाने के बाद, तुरंत मुह लियो, अच्छी तरह से कुला करके, रिंज करके मुह साप कर द थोड़े समय तक करते रहें के तक थड़ा सा मजा आएगा न, तुरंत मुह दोलिया तक है, लेकिन नहीं, करना है, तो जाके डेंटल हाइजिन ठीक रहेगा, रात को तो खाने के बाद जरूर ब्रस करना है, क्योंकि जो फूट पार्टिकल्स थोड़ा भी अंदर रह जाता हो, कितने घंटे तक बिलकुल जर्म्स के लिए मोका मिलता है, प्रॉलिफरेट होने के लिए, मल्टिप्ला होने के लिए, तो सोने से पहले जरूर ब्रस करना, लेकिन ब्रस के लोग यू यू कर देंगे, एक मिनिट भी नहीं, ऐसा नहीं, आप किसी डेंटिस्ट के पास ज साफ इसको साफ करने क्या हो सकता है, जैसे मानलेजे, ये हमारा दांत है, मानलेजे जो ऐसे ये एक दांत, ये एक दांत, ये एक दांत, ये एक दांत, ऐसे, मैं ऐसे ऐसे रिगड़ता रहोंगा तो ये बीच का कैसे साफ होगा, कभी साफ नहीं होगा, इसको उपर नीचे स हाते हैं दंतम जन साफ हो जाएगा यसे-से करने से कैसे होगा होगा है नंहीं तो dental hygiene से हम समझ जाते हैं इनका स्वास्ती कि हाल चल कया है तो दांत बहुत important है अगर नहीं तो फंगल infection हो जाता है अंदर जाता है antarsh dough में सालों तक ठीक नहीं होता है, ऐसे हालत हो जाती है लोगों की, इस परकर जब हमारे ब्रेन में नसे ब्लॉक हो जाती है, देखिए, क्या होता है, ब्रेन अटेक, स्ट्रोक हो जाता है, पारलिसिस हो जाता है, हाट के नसे ब्लॉक हो जाती है, उपर देखिए, हाट अटेक ह हो जाता है, जो आप मखन बटर खाते हो ना वो सब जमता है उदर जाके, नस में ब्लॉक हो जाता है, तो इसलिए आपका blood pressure, blood sugar, आपके cholesterol ये सब पूरा control होना चाहिए, जो smoking करते हैं, टबाको लेते हैं, be careful, hundred percent death होगा मैं बता रहा हूँ, hundred percent death, heart attack होके, diabetic life में तो इस सब छुना ही नहीं है, बहुत dangerous है, और regular exercise करने की आवस्यक्ता है, खान पान संतुलर रखने की आवस्यक्ता है, आपको एक, इस चित्र से आपको clear समझा रहा हूँ, देखिए, heart के कई प्रकर के नसे हैं, ये side में right coronary artery लिखाए दिखिए, right side का नसे, right heart का ही नसे, इसमें मान लिजे, block हो गया, इस area में block हो गया, तो क्या होगा, क्या होगा, अगर नस अधूरा block है, partial block है, 70% से ज्यादा block है, तो chest pain होता है, एक normal व्यक्ति को chest pain होता है, तो समझ आता है, मुझे heart में problem है, लेकिन unfortunately, diabetes patient को, maximum लोगों को कुछ पेनने होता है, कुछ पेनने होता है, इसलिए, लापर भाई, और एक दिन sudden collapse, सिधा, तो इसलिए, जब block होता है, अगर partial block है, तो chest pain हो सकता है, कईयों को, लेकिन जब full block हो जाता है, देखिए, एकदम block हो गया, तो ये अरिया काला हो गया, देखिए नीचे, heart का, right side में, काला हो गया, सढ़ जाता है बिलकुल, एकदम, उसको हम myocardial infarction केते हैं, heart attack केते हैं, आदमी मर जाता है, majority लोग मर जाते हैं, तुरंट diagnosis हो जाके bypass surgery किया, कुछ किया, तो तुरंट बश सकता हैं नी, तो majority मर जाते हैं, तो जो हम भी मखन बटर जो खाते हैं, मैं क्यूं मना कर रहा हूं इस सब चिजह है, आप कहेंगे, कहां से डॉक्टर साब आये, ये सब कह रहे हैं, हमारे दादे, परदादे, नाना, नानी, तो इतने इतने खाते थे, मक्षन, घी, डेली खाते थे, कुछ नहीं होता था, हम को मना कर रहे हैं, हम तो देसी घी खाते हैं, देसी घी, अरे घी देशी हो या विदेशी हो घी तो घी है आप कहेंगे विदेशी आग लेके आया हूँ नहीं जलेगा मेरा कुछ देशी आग से जलता है और विदेशी आग से नहीं जलता है ऐसा कुछ होता है क्या तो आपके दादे परदादे खाते थे क्यों हजम करते थे, इतना महनत करते थे, भागते थे, दड़ते थे, खेती बाड़ी करते थे, सब कुछ करते थे, धूप में जाते थे, पिखल जाते थे, आप तो घर से निकलेंगे नहीं, एर कंडिशन चाहिए, सब कार में भी, मोटर में भी, सब चारो तरफ, कैसे पिखल यह सब कम खाना चाहिए, कितना खाना चाहिए मैं आपको बताऊंगा, इस प्रकर foot ulcer, जिसको निरोपाथी हो जाती है, पाउ में, चलते चलते देखना एक दम पाउ सुन हो जाएगा, तो ऐसे घाव हो जाता है एक बार, तो सालों तक ठीक नहीं होता है, क्योंकि सारे body का weight transmit हो रहा है, कैसे ठीक होगा, उसके उपर pressure है, इस प्रकर देखिए, ऐसे blood vessel block हो जाता है, तो पूरा उंगली देखो काला हो गया, काटना पड़ता है, गैंगरीन हो जाता है, deformities हो जाती है, ऐसे दिखिए, deformities हो जाती है, callocities हो जाती है, तो यह सब neuropathy के features हैं, भास्किलोपाथी के features हैं, तो पाउं में ऐसा एक ulcer हो जाता है, तो जो मोटे हैं देख भी नहीं पाता है, क्या होता है, तो इसलिए एक mirror लेके देखना चाहिए, मेरे पेर के नीचे पाउं ठीक है, इस प्रकार ऐसे गांठे हो जाती है, tight shoes बहने से callocities हो जाती है, और इस प्रकार मैं बताया, हड़ियां बिल्कुल चुर-चुर हो जाती है, सारकूट आर्थरपाथी, अभी-भी PGI चंडिगड से एक patient आय थे, डॉक्टर एक हैं, उनके ऐसे पाउं में ऐसा हड़ि पूरा चुर-चुर होके सारकूट आर्थरपाथी हो गया था, और sensation बिल्कुल नहीं दुनों पाउं में, ऐसे हालत बात मत पुछे, एक डॉक्टर होके भी, कहने का मतलब है, कि अगर हम ध्यान नहीं रखते हैं, बहुत खत्रा है ये बिमारी, बहुत खत्रा है, डॉक्टर हो या कोई हो, किसको भी नहीं छुड़ेगी, तो कहने का मतलब है, देखे, हमारे पैरों में एक खुन सप्लाइ करने वाली नली होती है, जिसको हम नस केते हैं, दुसरा होता है, जो हमारे sensation के रिय करने वाले नर्व होते हैं, ये सफेद सफेद वाला नर्व है, वो जो रेड ट कलर वाला ओऐ खुन की नलिया है, जो ये खुन की नलियां जब ब्लक हो जाती है उसको हम केते हैं भास्कुलोपाथी peripheral vascular disease उपर दिखा रहे हैं और नीची जो सफेद सफेद नस है वो जब ब्लक हो जाती है नीरोपाथी केते हैं उसमें खुन की supply कम हो जाती है तो ठीक से काम करना नहीं छोड़ देते हैं तो उसको नीरोपाथी केते हैं जब नीरोपाथी हो जाती है देखिए ये पाओं में कैसे घा हो जाता है सेंसेशन नहीं रहता है चलते समय उसमें इंजूरी हो गई कुछ हो गया खिल भी घुस गई पता ही नहीं चलेगा तो इसको नीरोपाथी हम कहते है ऑल्सर हो जाता है सालों तक ठीक नहीं होता है लेकिन अगर उपर ऐसे नस ब्लक हो गए जो खुन की नलियां अगर ब्लक हो गई तो देखो ऐसे काला काला होके सढ़ जाता है पढ़ना पढ़ता है पाओ एक नर्माल भेक्ति देखिए नर्माल भेक्ति का ऐसे नसे जो होती है, पूरा एदंग क्लीन है, उसमें खुंड के सप्टाय देखो कितना क्लीर है और ये side में जो देख रहे हो आप दिखे हो जो yellow color का दिखे हो ये सब वहां चर्वी जमा हो जाता है, cholesterol जमा हो जाता है, ethrosclerosis जाती है, रास्ता बंद जाता है, जितने खुन supply होना चाहिए नहीं हो पाता है, वह area दिखे है blockage है, जिसके कारण फिर क्या होता है, जिसके ऐसे कि नलियां अगर ब्लोक हो जाती है तो पेरों में बहुत पेन होगा आप जरासा चलेंगे काप मसल्स में एक दम पेन होगा बैठ जाएंगे अच्छा लगेगा फिर चलना सुरू करेंगे फिर पेन होगा समझ जाए आपके खुन सप्लाइ ठीक नहीं हो पा रहा है अगर नही ऐसा होता है तो हमारे पास एक मैसीन है जिसको डॉपलर मैसीन केते हैं उसमें हम चेक करते हैं कहीं ब्लोकेज है तो पता चल जाता है तो मैसीन से पता करके डाइगनोसिस करके फिर इलाज करते हैं सही ट्रीटमेंट करते हैं इस चितर में आप देखिए एक व्यक्तिका दे क्या होगा देख लिजे क्या होगा यह पैसेंट का फोटो निकाला है यह व्यक्ति का देखो पाउं एकदम काला होके सड़ गया बिल्कुल यहां से काटना पड़ा नीके जोइंट से नीचे काटना पड़ा तो बहुत खत्रा है कई लोग केते हैं डाउटर साथ कुछ नहीं ह मेरे थोड़ा सा फोड़ा हुआ है यह थोड़ा सा फोड़ा नहीं हुआ है अंदर अंदर कहां तक एकदम इंफेक्शन फैल गया था इस व्यक्ति को भी यहां से काटना पड़ा इस व्यक्ति भी अपना पाउन कमाया तो डाइबटिस में देखे प्रब्लम यही है कभी- पड़ता है काट देना पड़ता है कोई रास्ता ही नहीं है तो इसलिए बहुत खत्रा है इस प्रकार कईयों के ऐसे पेरों में क्रेक्स देखते हैं अभी भी मैं चेक करूँगा यहां बहुत माताओं के तो मैजरिटी ऐसे फटे हुए मिलेंगे यह जर्म्स के लिए दर्वाजा है अंदर जर्म्स घुसेंगे इन्फेक्शन हो जाएगा पेर कटाना पड़ेगा मैं आपको बता रहा हूँ बहरी डेंजरस क्यों कह रहा हूँ क्योंकि एक करनाटक से एक रिटार्ड अफिसर नर्थ इंडिया घुमते घुमते दिल्ली आगरा होते होते आबुरोड पहुँचे एक क्लास वान अफिसर है डेटार्ड डाइबिटिक आगरा देखने गए ताजमहल नंगे पाउ में गुमफिर के जब आबुरोड पहुँचे एक डाक्टर मुझे फोन करती है कि डाटसाव एक पैसेंट है उसका सुगर साड़े तीन सु चार सु करीब है और उसके पैर लाल-लाल दिख रहा है मैं बला कि तूरंत भेजो उनको दूसरे दिन जब आये में देखता हूँ यहां तक लाल हो गया है तीसरे दिन तक यहां तक लाल हो गया मैं उनको एकदम highest antibiotic देखे, ICU में दाखिल करके बहुत मुश्किल से उसका जान बचाया, मैं आपको बता रहा हूँ पैसा भी जाएगा, जान भी जाएगा, very dangerous तो पेर ऐसा नहीं फटना चाहिए diabetes में dry skin हो जाता है, majority का skin dry हो जाता है और जो नंगे पाउ में चलते हैं, ऐसा फटेगा है hundred percent आपको socks पहनने की आवसकता है घर में भी चपल पहनने की आवसकता है लेकिन वो हवाई चपल नहीं, जो ऐसा फीता वाला, वो हवाई चपल नहीं वो bathroom slipper है, खाली bathroom के लिए ठीक है आप घर में भी भेलक्रो वाला, सामने ऐसा भेलक्रो लगेगा पीछे साइड में अगर पटा हो तो ठीक है, back strap भी हो एकदम सब्ट मुलायम चपल पहना जरूरी है आपका चपल का साइज आपके पैरों से बड़ा होना चाहिए ना कि आधे उंगलियां बहार, आधे एडी बहार इतनी पतली-पतली, इतने एकदम प्लास्टिक का, इतनी मोटे-मोटे सब्ट मुलायम चपल पहनिये, घर से बाहर निकलते हो तो जुदा घर से बाहर निकलते ही जुदा पहना है, और जुदा बताया, आज कल कैनवास मिलता है माताओं के लिए, लेस अगर बांधना नहीं आता है, तो कोई बात नहीं लेकिन हाप सूज भी बहुत अच्छा, कमपोटेबल वाला मिलता है, कैनवास का, लेजिए लेकिन बाहर निकलते हो तो जुदा पहना है, आपको पाउं ठीक रहेंगे, सही सलामत अगर स्पोर्ट सूज पहनते हो तो बहुत अच्छा, बहुत अच्छा स्पोर्ट सूज पहनना चाहिए और आपके सॉक्स हमेंसा लाइट कलर का होना चाहिए, लाइट कलर light color के socks पहनेंगे तो कहीं भी पाउ में कुछ होता है तो उसमें stain होगा, कुछ होगा देख पाएंगे लेकिन बहुत मरीज होते हैं मुझे कहते हैं, डॉटर साब गंदा हो जाता है इसलिए हम काले मोजे पहनते हैं dark color का पहनते है dark color काला गंदा नहीं होता है नहीं होता है गंदा? होता है? नहीं होता है होता है? होता क्यू नहीं है, दीखता नहीं है मैं देखा हूँ प्रक्टिकल यह इसलिए बता रहा हूँ कई ऐसे लोग हैं मुझे को सिधा पहनेंगे साथ दिन फिर उसको उल्टा करके साथ दिन पहनते है और जैसे उनका जूता खुलेंगे न वहाँ मनुस्य तो क्या कुत्ता भी होगा तो भाग जागा वहाँ से इतना बदू मरता है कब भी ऐसा नहीं करना है आपका सॉक्स देली धोने किया हो सकता है देली धोना है और सफेद कलर इसलिए कह रहा हूँ कि आपके पाओ में कहीं खरोच है कुछ है कुछ तो स्टेन होगा तो पता चलेगा आपको और कॉटन का सॉक्स पहनिए बहुत टाइट एकदम बिल्कुल एकदम निसान हो जाए ऐसा नहीं सब्ट कॉटन सॉक्स पहनिए और जुता भी कंफरडबल होना चाहिए जुता पहने से पहले हाथ अंदर डालिए देखिए वहां कंकड पत्थर तो नहीं घर में लोग बच्चे कुछ भी डाल देंगे नहीं और पैर के चेक कीजिए ऐसा अगर फटा हुआ है तो आज कल कई प्रकर के आते हैं वो स्क्रबर आते हैं एमरी पत्थर भी आता है वो आपको घिसके साप करना है पानी में थोड़े समय तक गिला करेंगे सब्ठ हो जाएगा अच्छी तरह से घिसाई करके जो कपड़े घिसाई करके साप करो और पेट्रोलियम जेली बाजर में मिलता है आपको भी मेडिसिन स्टोर में मिलेगा कभी कभी हाड़वेर स्टोर में भी रखते हैं केन आता है बहुत सस्ता है वो भैसली नहीं है उसमें खली खुस्वू नहीं है ये सारे बाहर से जो भैसली नाम से मिलता है उसमें थोड़ा सा खुस्वू डाल देते हैं और आपसे दस गुना रेट ले लेते हैं पेट्रूलियम जेली आता है डेली रात को सोने से पहले अच्छी तरह से पाँ में पुरा मालिस करके लगाईए सबरे नाहने के बाद प्टाई तो सबरे नाहने के बाद भी लगाईए सारे जिसका पूरा ड्राइ स्कीन है होल बोडी में मसाज़ कर सकते हो बहुत अच्छा है एकदम सट हो जाएगा आपका स्कीन देखना बहुत अच्छा लगा होल बोडी में में मैसेज कर से दो कोई बदबू नहीं कुछ नहीं कई लोग मुझे कहते हैं डाक्टर साब क्या तेल लगाने से नहीं चलेगा नारियल तेल की सरसों का तेल तील का तेल लगाते हैं लोग मैं कहता हूँ लगाओ भले वो भी अच्छा है लेकिन एक बात याद रखना हमारे भारत वर्स में चूहूं का कोई कमी नहीं है आप अगर रात को सोय हो नारियल तेल लगा के मुझफली का तेल लगा के उस खुस्बू लेके चुहाएगा रात को और आके रात को एक उंगली खाके चला जाएगा सबरे देखेंगे तो लाल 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 पुरा खून में बी केरफुल इसलिए नहीं मैं मना करता हूँ तेल फेल नहीं लगाना है पेट्रोलियम जेली रखो लगाओ अच्छी तरह से ठीक हो जाएगा साफ हो जाएगा फटना नहीं चाहिए एडी जो नंगे पाउं में चलते हैं उनका फटेगा जरूर फटेगा पक्का अभी भी नहीं आप खुद चेक किजिए देखिए अपने पाउं और साथ में ऐसे गांठे भी नहीं होनी चाहिए जो पालती मारके लंबे समय तक बैटते हैं नीचे कुछ कुसन की कुछ ऐसा सप्ट कुछ नहीं रखते हैं सेठ लोग ऑक्सर करके दुकान में जो बैटते हैं लंबे समय तक सारे शरीर का प्रेसर देके ऐसे गांठे हो जा आपके ऐसे गांठे हैं, केलो सिटीज हैं, तो उसको डिप्राइट करना पड़ता है, आपको भी भी कॉर्न केप नहीं लगाना, बेरी डेंजरस, आपको बहुत लोग एडवाईज देंगे, कॉर्न केप लगा दो, बिल्कुल नहीं, उसमें सेलिसिली के सीड है, चर लेगा स स्कीन को ऑल्सर हो जाएगा, भरेगा नहीं, बहुत देंजरस, कुछ भी करने बैठे, आप खुद कर बैठेंगे, प्रोब्लेम होगा, नहीं करना है, डेबरेट करना पड़ता है, ये स्प्रेडिंग सेलुलेट इसे, देखो कहां कहां तक पूरा, कैसा हो जाता है, चम्री देख रहे हो, एक आदमी देखे, बुढ़ा बावा क्या करा रहा है, उसके पेरों का चेकिंग करा रहा है, काला काला हो गया है, और एक भाई उसका फुट केर कर रहा है, उसको पोडिटरी सेन के तहें, फुट केर कर रहा है, ठीक है नहीं, लेकिन दुसरा पेर देख रहा देख रहे है, वो नीक जोएंट के नीचे क्या है वो, अल्रेडी कट चुका है, आर्टिफिसियल जोएपूर फुट लगा हुआ है, डाइबरेटेस मरीज किसना किसी कारण से गलती से अगर कहीं एक पेर कट गया, बी केरफुल, दुसरे पाउं कटने के लिए कोई देर नही ही, very dangerous, save your limbs, नहीं तो सारा जिंदेगी फर ऐसे wheelchair में बिताना पड़ेगा दोस्तों, बहुत dangerous, मैं जब देखता हूँ, बहुत दुख लगता है, छोटी सी गलती के करण, छोटी सी गलती में आप उतरो, कितने लोग ऐसे पाउं कवाते हैं, very dangerous, आप अपने में कहूंगा, आ जितने बार अपना फेस देखते हो मिरर में, उसका दस गुना अपना पेर का देखो, पेर देखो, आपके पेर तो गुरुओं के चरन जैसा होना चाहिए, जैसे गुरुओं का चरन लोग धुलाई करके पानी पी जाते हैं, आपका पेर को कोई धुलाई करके पी जाए, इ लेकिन अंदर तक कभी नहीं काटना है। नाखुन काटते समय कहीं भी चूट लग गया, कुछ हो गया, इंफेक्शन हो गया, बहुत देंजरस है। ब्रह्मा कुमारीश के प्रत्येक सेवा केंद्र पर राजयोग मेडिटेशन निशुल्क सिखाया जाता है। ये कोर्स साथ दिन, प्रति दिन एक घंटे का है। भारत में बड़े शहरों से लेकर छोटे-छोटे गामों में हमारे आठ हजार से अधिक सेवा केंद्र हैं। राजयोग सीखने के लिए और अपने नजदी की सेवा केंद्र का पता जानने के लिए संपर्ख करें।